श्री सद्गुरु महाराज की जय। प्रातः स्मरणे अनंत श्री भूषित परमाराध्य संत सद्गुरु महर्षि मेँहीँ परमहंस जी महाराज का प्रवचन, मनोविकारों से छूटो। प्यारे धर्म प्रेमी सज्जनों, देह की बीमारी को लोग प्रत्यक्ष देखते हैं और अपने शरीर में पाते हैं। साधु संत कहते हैं, सब बीमारियों से आप छूटें, अच्छी बात है, किंतु बीमारी सिर्फ आपकी देह में है या और भी कहीं है? आपके मन में भी काम है। जैसे आपकी देह में बीमारी होती है, किसी को देह की बीमारी हो परंतु मन अच्छा हो तो वह खुश रह सकता है, किंतु मन बीमार हो और शरीर अच्छा हो तो वह खुश नहीं रह सकेगा। देह की बीमारी अगर छूट जाए अच्छी बात है। कोई कह नहीं सकता कि मेरे मन में बीमारी नहीं है। अज्ञ लोग भले ही कहे कि मेरे मन में बीमारी नहीं है, किंतु ज्ञानी लोग कहेंगे कि मन बीमारियों से भरा है। मोह अर्थात अज्ञानता सब रोगों की जड़ है। नहीं जानना अज्ञानता है। तो अब यह सोचिए कि जानना कितने तरह का होता है। उत्तर है कि ये दो तरह के होते हैं, एक पढ़ सुनकर जानना और दूसरा पहचान कर जानना। पढ़ सुनकर जानना पूरा जानना नहीं है, पहचान कर जानना पूरा जानना है। मानस रोगों को जड़ से नष्ट करने के लिए साधु लोग जानते हैं। वे उसकी युक्ति बतलाते हैं, उस युक्ति से रोग को जड़ से उखाड़ देते हैं। पहले कहा जा चुका है कि ये सब काम, क्रोध, लोभ, मोह आदि रोग हैं। इन रोगों को समूल नष्ट करने के लिए ईश्वर का भक्त बनना चाहिए। ईश्वर का दर्शन अपने अंदर होता है, बाहर में नहीं। सबके अंदर में ब्रह्म ज्योति और ब्रह्मनाद अवश्य है, क्योंकि सर्वव्यापी ब्रह्म की ये विभूतियाँ परमात्मा ब्रह्म के सहित सब में व्यापक होकर रहे, इसमें संशय नहीं है। ब्रह्मनाद ब्रह्म ज्योति के दर्शन के बिना सुना नहीं सक, जा सकता। जिसकी दिव्य दृष्टि खुलती है वह परमात्मा राम ब्रह्म का परम प्रताप विभूति रूप प्रबल दिनेश का दर्शन पाता है और वह तीनों लोकों को भी अंदर में देखता है और उसके सब मानस रोग समूल नष्ट हो जाते हैं। केवल सुनकर पढ़कर अज्ञानता दूर नहीं होती। अंदर में ध्यान करने से राम का प्रबल प्रकाश पाता है। सूर्य से बड़ा तेज कुछ भी नहीं होता। ब्रह्म का प्रकाश शब्द प्रकाशों से बढ़कर है। पहले प्रकाश का कुछ तेज, फिर उससे विशेष तेज, फिर उससे भी विशेष तेज, देखने में आता है, जिससे विशेष तेज नहीं हो सकता। उसको देखने वाले की अज्ञानता दूर हो जाती है। बाहर की दवाई से मानस रोग नहीं छूटते, केवल बाहरी सत्संग से मानस रोग कम हो जाता है, किंतु बिल्कुल नष्ट नहीं होता। इसको नष्ट करने के लिए जो ब्रह्म तेज का दर्शन करे तो वह नष्ट होगा। अपने को अंदर में ले चलो, इसके लिए गुरु करो और युक्ति जानकर अभ्यास करो तो मानस रोग से मुक्त होकर कांतिमय सुख मिल जाएगा। परम पूज्य गुरुदेव का यह आशीर्वचन मोरंग जिला अंतर्गत श्री संत मत सत्संग मंदिर डायनिया नेपाल में दिनांक सोलह चार उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।